Friends welcome to my channel. चलिए बनाते हैं घर के कुछ सामान में से chrismas पे एक टेस्टी सा cake, जिसके लिए यहाँ मैंने एक कप कोई भी कटोरी आप मेजर कर सकते हैं। एक कप यहाँ पे मैंने सूजी लिया और आधा कप यहाँ दूध लिया और आधा कप ही हम पिसी हुई चीनी डाल के तीनों चीज़ों को अच्छे से डाल के मिक्स कर लेंगे और एक घंटे के लिए रेस्ट होने के लिए रख देंगे। उसी के साथ यहाँ पे वन बाई फोर कप मैंने तेल ऐड किया। तेल रिफाइन ऑयल ही ऐड करें आप, नहीं तो मस्टर्ड ऑयल आपको ऐड नहीं करना है, बिना महक वाला ही तेल ऐड करना है। और एक ही डायरेक्शन में उसको चलाते हुए अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने एक छन्नी ली है। छन्नी में हम आधा कप मैदा भी ले सकते हैं, आप गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं। और उसके साथ ही एक टीस्पून हम बेकिंग पाउडर डाल देंगे। एक टीस्पून यहाँ बेकिंग पाउडर हम डाल देंगे और उसके साथ यहाँ आधा टीस्पून बेकिंग सोडा भी ऐड कर देंगे। थोड़ा सा नमक, एक पिंच नमक ऐड कर देंगे, जिससे कि इसमें जो चीनी की मात्रा तो इसको इन्हेंस करे और अच्छे से सारी चीज़ों को थोड़ा सा नमक डालेंगे। बस एक चुटकी हमें नमक डालना है और अच्छे से छान लेंगे, जिससे कि इसमें तो कोई भी लम्स ना रह जाए। उसके बाद एक ही डायरेक्शन में धीरे धीरे हल्के हाथों से ही हमें चलाना है। हमने बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर डाला है, इसलिए हमें बहुत तेज़ से नहीं फेंटना है, हल्के हाथों से इसको धीरे धीरे सारी चीज़ों को अच्छे से धीरे धीरे करते हुए अच्छे से इसको एक ही डायरेक्शन में हमें फेंट लेना है। उसके साथ यहाँ पे थोड़ा थोड़ा दूध डाल देंगे हम, तो ये काफ़ी गाढ़ा लग रहा है, तो थोड़ा थोड़ा दूध हमें डालना है, जिससे कि काफ़ी थिक पेस्ट बनाना है। और थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करते हुए एक ही डायरेक्शन में धीरे धीरे हमें इसे चलाना है, जिससे कि इसका काफ़ी गाढ़ा सा पेस्ट बन जाए। जितनी हो सकता है हमें उतना ही दूध डालना है, इकट्ठा दूध नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके हमें दूध इसमें ऐड करना है। बिल्कुल रबड़ जैसा ये पेस्ट बन जाना चाहिए। एक ही डायरेक्शन में बहुत हल्के हाथों से थोड़ा थोड़ा करके हुए दूध उसमें ऐड करना है। अभी तभी ये काफ़ी गाढ़ा लग रहा है, फिर थोड़ा सा हम दूध उसमें और ऐड कर देंगे। सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद हमने इसमें आधा कप दूध आया और ऐड किया है। अब देख सकते हैं, देख रहे ये काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। थोड़ा थोड़ा करके दूध हमको इसमें ऐड करना है। ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं।
अब देख सकते हैं कि पेस्ट हमारा बन के तैयार हो गया है। इसी इसी लेवल पे हमें चाहिए और इतना ही गाढ़ा हमें चाहिए पेस्ट। और पतला भी नहीं होना चाहिए, बहुत गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे हम एक टीस्पून थोड़ा वनीला एसेंस डाल देंगे। आप इसकी जगह इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने एक टीन लिया है, जिसमें हमको केक बेक करेंगे। उसमें हम थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर लेंगे अच्छे से। टीन में हम ऑयल जो है अच्छे से फैला के थोड़ा सा आटा डाल के डस्ट कर लेंगे, उसको एक्स्ट्रा आटा बाहर निकाल लेंगे। आप इसके जगह बटर पेपर हो, उसको भी डाल सकते हैं। आप कोई सा भी टीन ले सकते हैं एलुमिनियम का, किसी भी शेप का, गोल हो या चौकोर हो, कोई भी आप शेप का ले सकते हैं। उसके बाद उसमें हम बैटर को डाल देंगे। अब देख सकते हैं बिल्कुल रबर ऐसा ये बैटर बना हुआ है, ना बहुत थिक है ना बहुत पतला है ये। और थोड़ा टैप कर लेंगे इसे, हल्के हाथों से थोड़ा टैप कर लेंगे। तुरंत ही हम इसे बेक करेंगे, काफ़ी देर हम इसे ऐसे नहीं छोड़ेंगे। इसे हम बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा डालें, तुरंत हम इसको बेक कर लेंगे। उसके उसके लिए हम थोड़ा सा ऊपर से उसका टेस्ट और बढ़ाने के लिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा टूटी फ्रूटी डाल दिया है, थोड़ा यहाँ मैंने ग्रीन कलर डाल दिया है, थोड़ा सा रेड कलर डाल दिया और थोड़ा सा येलो कलर डाल दिए हैं। आप इसके बिना भी बना सकते हैं। यह मैंने एक कढ़ाई ली, कढ़ाई में बनाएंगे। आप चाहें तो माइक्रोवेव में भी बेक कर सकते हैं, oven में बेक कर सकते हैं। oven में आप वन से वन सेवेंटी डिग्री पे, वन सेल्सियस पे आप उसको प्री हीट करके उसका आप तीस से चालीस मिनट तक बेक कर सकते हैं। ये हम कढ़ाई बना रहे हैं, जिसके लिए हम कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेंगे और थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद उसको अच्छे से हम गर्म कर लेंगे। हमें पेस्ट बनाने के पहले ही उसको प्री हीट करके रखना है। प्री हीट करने के लिए हमें पेस्ट बनाने के पहले ही प्री हीट कर लेंगे। उसके मैं एक छोटा सा स्टैंड रख दे रहा, आप कोई कटोरी भी रख सकते हैं। काफ़ी गर्म हो गया है। उसके बाद ही हम इस बैटर को मोल्ड में डाल करके इसको थोड़ा सेट कर लेंगे। इसको हम तीस से चालीस मिनट तक अच्छे से ढक करके, जिससे कि इसमें कोई बाहर की हवा ना आ सके, अच्छे से इसको कवर कर लेंगे हम इसे।
जिससे कि चारों तरफ़ से अच्छे से ढका हो। उसको गैस का फ्लेम लो करके इसको कम से कम तीस से चालीस मिनट तक हमें इसे बेक करना है। अब देख सकते हैं काफ़ी फ्लफी हो गया और काफ़ी ऊपर तक उठ गया ये। ये कम से कम वन के जी का जो है cake है, इसलिए इसके हिसाब से आप कोई भी मोड लें, कोई भी बर्तन लें, उसके हिसाब से ही लें टेस्ट के अकॉर्डिंग। और थोड़ा सा स्पेस छोड़ दें जिससे कि ये फ्लफी होगा तो बाहर ना आ सके। अब देख सकते हैं अच्छे से काफ़ी फूल गया है। एक बार मैं टूथपिक से या कोई भी नुकीली चीज़ से बड़ा आप चेक कर सकते हैं तीस से चालीस मिनट के बाद। गैस का फ्लेम लो करके ये बनाएँ। देखिए टूथपिक एकदम साफ़ आती है, यानी कोई नाइफ आप किसी से भी चेक कर सकते हैं, किसी भी नुकीली चीज़ से। अब देख सकते हैं टूथपिक एकदम क्लीन आई है, यानी हमारा cake बन के तैयार हो चुका है। अब बीच में ही डाल करके इसको चेक करें। कभी कभी साइड में पक जाते हैं, लेकिन बीच में पकते नहीं हैं। बीच में बनने में थोड़ा टाइम लगता है। देखिए हमारे cake बन के तैयार हो चुके हैं। उसके बाद हम इसको बाहर निकाल लेंगे और बाहर निकालने के बाद कम से कम पाँच मिनट तक इसको किसी भी साफ़ कपड़े से हल्का सा ढक करके इसको रख देंगे। ऊपर से हम ढक देंगे जिसमें इसमें नमी बनी रहे। पाँच मिनट के बाद ही हम इसे डिमोल्ड करेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं, थोड़ा सा ठंडा भी हो गया है। उसको साइड से नाइफ से की सहायता से हल्का सा खड़ा करके उसको हम डिमोल्ड करेंगे। खाने बहुत ही टेस्टी बना हुआ है ये। घर के सामानों से आसानी से ये बन सकते हैं। उसका एक प्लेट लेंगे, उसके बाद हम इसको उल्टा करके हल्का सा प्रेस करते हुए, हल्का सा दबाते हुए। आप देख सकते हैं कि काफ़ी फ्लफी और काफ़ी ज़्यादा स्पंजी बना हुआ है। इतना स्पंजी हल्का सा टूट भी गया था ये। chrismas पे इस तरह बना के आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। बच्चों को ये बहुत ही पसंद आएगा। आप देख सकते हैं कितना ये फ्लफी बना हुआ है। स्पंजी है ये, बहुत ही टेस्टी है ये। उम्मीद करते हैं कि आपको अच्छी लगेगी। अच्छी लगे तो प्लीज़ शेयर करना, लाइक करना ना भूलें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे आपको पहले सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you for watching. मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.